ओम जी हमारे साथ मौजूद हैं। आपको बताते चलें कि 2007 में आप जब गोरखपुर में जिलाधिकारी थे, मैंने अपनी जिंदगी में किसी बड़ी शख्सियत का अगर पहला इंटरव्यू किया है तो वो आप ही थे, इसलिए आपसे रिश्ता खास हो जाता है। तो चलिए शुरुआत Dr Hari Om आपसे ही करते हुए क्या सुनाना चाहेंगे?
अभी तो शुरुआत है। मैं चित्रा जी बहुत आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ Aaj Tak का, सभी सामईन का। तो शुरू करते हैं, चार लाइनें सुनाते हैं कि फूल नज़रों में खिलाने का हुनर रखते हैं, फूल नज़रों में खिलाने का हुनर रखते हैं, आपको दिल में बसाने का हुनर रखते हैं। एक ज़रा देर ठहरिए तो मेरे पहलू में, एक ज़रा देर ठहरिए तो मेरे पहलू में, बाखुदा होश उड़ाने का हुनर रखते हैं।
वाह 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 वाह, शानदार, बहुत खूब। लेकिन Dr Hari Om जी, मुझे पता है जब मैं मंच पर आ रही थी तो बड़े बड़े सारे युवाओं की डिमांड थी कि आपसे श्रृंगार रस से जुड़ी हुई जो गजलें आप खुद लिखते हैं, जो गाते हैं अलग-अलग मंचों पे, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक। एक बार सर से मेरी बात हो रही थी तो पता चला कश्मीर में पहुंचे हुए हैं, डल लेक पर, वहां पर संगीत सुना रहे हैं। जब दूसरी बार बात हुई तो आप कन्याकुमारी में पहुंचे हुए थे इलेक्शन के लिए। तो मैं चाहूंगी जरा वो श्रृंगार रस की गजलें जिसको लेकर अक्सर आप मंच पर रूबरू होते हैं दर्शकों से, उसके बारे में, अ, चंद पंक्तियां।
अ, मैं, अ, गज़ल सुनाऊंगा आपको, अ, कुछ, अ, तीन चार लाइनें और सुनाता हूँ उसके पहले अपने बारे में कि बड़ा हुआ न कभी और मैं बच्चा भी नहीं, बड़ा हुआ न कभी और मैं बच्चा भी नहीं, दिमाग ज़्यादा नहीं अक्ल का कच्चा भी नहीं, दिमाग ज़्यादा नहीं अक्ल का कच्चा भी नहीं, और तुम्हारे काम का हो पाऊँ ये नामुमकिन है, तुम्हारे काम का हो पाऊँ ये नामुमकिन है, बुरा भी मैं नहीं हूँ और मैं अच्छा भी नहीं।
वाह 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 वाह, शानदार।
चार लाइनें और सुनाता हूँ कि तमाम शहर का किस्सा बना दिया मुझको, कश्मीर से कन्याकुमारी तक का किस्सा बना दिया, आपका भी योगदान है उसमें। तमाम शहर का किस्सा बना दिया मुझको, मैं क्या था और ये कैसा बना दिया मुझको, कहाँ ये उम्र शराफत से कटा करती है, कहाँ ये उम्र शराफत से कटा करती है, तूने बेकार में अच्छा बना दिया मुझको। अब आपको जो जिन गज़लों, गज़लों की बात हो रही है उसमें से मैं सुनाता हूँ कि मैं तेरे प्यार का मारा हुआ हूँ, मैं तेरे प्यार का मारा हुआ हूँ, सिकंदर हूँ मगर हारा हुआ हूँ, सिकंदर हूँ मगर हारा हुआ हूँ, मैं तेरे प्यार का मारा हुआ हूँ। पता मेरा हवा से पूछ लेना, पता मेरा, पता मेरा, पता मेरा, पता मेरा, पता मेरा, पता मेरा हवा से पूछ लेना, पता मेरा हवा से पूछ लेना, मैं खुशबू बन के आवारा हुआ हूँ, मैं खुशबू बन के आवारा हुआ हूँ, सिकंदर हूँ मगर हारा हुआ हूँ, मैं तेरे प्यार का मारा हुआ।
वाह वाह, बहुत खूब, बहुत शानदार। मैं तेरे प्यार का मारा हुआ हूँ, सिकंदर हूँ मगर हारा हुआ हूँ। हुए एक तो हमने सुन लिया जो आपके दिल के बेहद करीब है, अब इसके आगे क्या?
Kursi Aur Kavita पे सबने अपनी बात कही। अ, मैं ये मानता हूँ कि ख़यालों की जो यायावरी है, जो तसव्वुर के अपने की ट्रैवलिंग है, आवाम से गुफ्तगू है, कुर्सी हमें वो मौका देती है कि हम ढेर सारे लोगों के दुखों से, दर्दों से, उनके मसाइल से, उनकी मुसीबतों से, उनकी तकलीफ़ों से जुड़ सकें।
जी, हम्म,
तो कविता जो है वो शायरी वहाँ से निकलती है। तो जब मेरा दर्द तेरे दर्द से जा मिलता है, जब मेरा दर्द तेरे दर्द से जा मिलता है, कोई दरवाज़ा तसव्वुर का कहीं खुलता है। तो जो ख्यालात है वो तभी खुलते हैं जब मेरी तकलीफ़ आपकी तकलीफ़ से मिल जाती है। अगर हम सिर्फ अपने बारे में सोचते रहते हैं तो कुछ नहीं होता। और कुर्सी, चूँकि ये जो टाइटल है उस पर मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि कुर्सी का कद अलग होता है, कवि और कविता का कद अलग होता है।
अलग होता है, बिल्कुल।
कुर्सी पे बैठ के कविताई आपकी बातचीत में वज़न नहीं आता। अगर आपके किरदार में, आपकी बात में वज़न है तो कुर्सी वाकई वज़नदार हो जाती है, सुशोभित हो जाती है।
वाह वाह वाह, बिल्कुल।
तो कुर्सी पर चढ़कर अपना कद नापने वालों को कुर्सी पर चढ़कर अपना कद नापने वालों को कोई समझाए ऐसे किरदार नहीं होते ऊंचे। कुर्सी पर चढ़कर अपना कद नापने वालों को कोई समझाए ऐसे किरदार नहीं होते ऊंचे। आसमान में उड़ने वाले औंधे मुंह गिर जाते हैं, आसमान में उड़ने वाले औंधे मुंह गिर जाते हैं, राजपाट वाले गुर्बत में दर दर ठोकर खाते हैं, और बड़ी शख्सियत वालों के घर बार नहीं होते ऊंचे, बड़ी शख्सियत वालों के घर बार नहीं होते ऊंचे, कोई समझाए ऐसे किरदार नहीं होते ऊंचे।
वाह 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 वाह, बहुत खूब।
कैसे कविता और गजल कैसे बनती है, इत्तेफाक से मुझे अपनी गजल याद आ रही है। उसके हर एक शेर में कविताई और किरदार का एक एक इंग्रेडिएंट है, एक एक एलिमेंट है। उसके पांच शेर हैं, उसको गौर से सुनिएगा। उस पांचों शेरों में इत्तेफाक से अभी बात करते मुझे लगा कि वो पांचों शेरों में एक एक इंग्रेडिएंट है जो कविता बनाती है, किरदार बनाता है। पहला शेर है कि कहाँ नसीब कहीं चैन से रहना मुझको। पहली क्वालिटी यही है कि आप बंद मत होइए कमरे में, अपनी कुर्सी अपने दफ्तर वहीं तक महदूद ना रह जाइए। तो कहाँ नसीब कहीं चैन से रहना मुझको, मैं एक दरिया हूं हर हाल में बहना मुझको। तो पहली बात तो आपको बहते रहना है। जिंदगी जो है वो बहाव का नाम है, फ्लो का नाम है, लोगों से जुड़ते रहने का नाम है, घूमने का नाम है, कैलाश मानसरोवर जाने का नाम है।
बिल्कुल।
अगला शेर अर्ज किया है कि फरेबो झूठ के कनकौवे उड़ाने वालों, पतंग, फरेबो झूठ के कनकौवे उड़ाने वालों, हवाए जोरे हकीकत हूं मैं, मैं सहना मुझको। हकीकत पे रहिए। फरेबो झूठ के कनकौवे उड़ाने वालों, हवाए जोरे हकीकत हूं मैं, सहना मुझको। और जिस प्रेरणा की बात चित्रा कर रही थी कि उठा के अपनी नजर मेरी नजर पर रख दे, उठा के अपनी नजर मेरी नजर पर रख दे, फलक पे चांद ना शर्माए तो कहना मुझको। उठा के अपनी नजर मेरी नजर पर रख दे, फलक पे चांद ना शर्माए तो कहना मुझको।
वाह वाह।
और एक शेर, अगला शेर, अगला इंग्रेडिएंट कि तेरी नजर में तकलीफ भी होती है कविता लिखने में, आपको सफर भी करना पड़ता है। It's not a matter of always prize ये प्रेस्टीज, कि तेरी नजर में मोहब्बत अगर है जुर्म मेरा, तेरी नज़र में मोहब्बत अगर है जुर्म मेरा तो फिर सजा दे मुझे, हथकड़ी पहना मुझको।
वाह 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 वाह, बहुत खूब, शानदार।
तेरी नज़र में मोहब्बत अगर है जुर्म मेरा तो फिर सजा दे मुझे, हथकड़ी पहना मुझको। और पांचवा शेर जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ज़मीन इतनी ज़्यादा मेरे वजूद में है, ज़मीन टू बी ग्राउंडेड, लोगों से जुड़े रहना। ज़मीन इतनी ज़्यादा मेरे वजूद में है, कहाँ जचेगा आसमान में रहना मुझको।
वाह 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 वाह, बहुत खूब।
ज़मीन इतनी ज़्यादा मेरे वजूद में है, कहाँ जचेगा आसमान में रहना मुझको। मैं एक दरिया हूँ, हर हाल में बहना मुझको।
हम भी दरिया हैं, अपना हुनर मालूम है, जिस ओर चलेंगे रास्ता बन जाएगा।
दो शेर और कहना चाहता हूँ जो खास जो तकलीफ होती है कि मुश्किलों ने हमें सिखाया है, मुश्किलों ने हमें सिखाया है मुस्कुराना बहुत ज़रूरी है, मुस्कुराना बहुत ज़रूरी है।
वाह वाह।
और ज़िंदगी ने रूठ कर जब भी किया मुश्किल सवाल, ज़िंदगी ने रूठ कर जब भी किया मुश्किल सवाल, हमने अपनी मुस्कुराहट से उसे आसान किया। और हम कभी आए नहीं, हम कभी आए नहीं आसानियों के फेर में, हम कभी आए नहीं आसानियों के फेर में, और मुश्किलों से भी हमारी दोस्ती अच्छी रही।
वाह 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 वाह।
तो ये हमारी फिलॉसफी है कि तारुफ में मेरे ज़्यादा नहीं कुछ, तारुफ में मेरे ज़्यादा नहीं कुछ, कलम है और थोड़ी मुस्कुराहट, कलम है और थोड़ी मुस्कुराहट।
वाह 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 वाह, बहुत खूब। हम आएंगी। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस मंच पर आने के लिए, साहित्य Aaj Tak की शोभा बढ़ाने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, नमस्कार।